नमस्कार दोस्तो आपके अपने चनल B.S.A.T की क्लासिस में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तो आज की वीडियो बहुत इंप्पॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि दोस्तो आज की वीडियो वा हम डिसकस करने वाले हैं सर्वाधिक प्राठ्थ मिक्ता दी जाती है जी एक्सपोर्ट की पॉइंट अव व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट आम की प्रजाती कौन सी है जी दोस्तो अगर हम बात करें ऑप्चन अमस्ती की अलफान्सो आम की तो दोस्तो अलफान्सो जो है भारत का सबसे खास किस्म का आम है और इसके नाम जो है राज्यों के हिसाफ से जैसे दोस्तो महराष्ट में इसे हापुस कहते हैं और करनाटक में इसे आपुस कहते हैं और दोस्तो अलफान्सो आम को सरवाधिक निलियात किया जाता है option number C इस प्रेशन के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जागा जिन्होंने भी बता option number C right option है चलिए दोस्तों अगला प्राश्चन निम्डिकी तोई से कि तेल और रेशा दोनों ही परियाप्त मातरा में प्राप्त होता है कि आप जानते कि दिए गई कौन सी एक फसल ऐसी है जिससे तेल और रेशा दोनों ही परियाप्त मातरा में प्राप्त होते है जी दोस्तों करें हम बात करें तो भारत में प्रमुख तिलहनी फसले दोस्तों सरसो है अलसी, सोयाबीन और मुंगफली यह जो है प्रमुख तिलहनी फसले हैं और दोस्तों करें हम बात करें अलसी की तो अलसी या तीसी ऐसी तिलहनी फसल है जिसमें प्रचुर मातरा में तेल और रेशा दोनों ही प्राप्त किया जाता है option number 10 प्रेशन के लिए जोनों ने भी पता है बिलकुल सही विकाल को जागा चलिए दोस्तों अगला प्राशना जी दोस्तों कि आप जानते कि फसलों के निम्लिकित में से कौन सा योग्म भारत में कुल दालहन उत्पादन का 75% को represent करता है कौन सा योग्म जो है वो दलहन का कुल 75% उत्पादन करता है जी बात करें दलहन की तो दोस्तों हम भारत वासी जो है उत्पादन और उपभोग दोनों में ही number 1 है दाल की अगर हम बात करें और दिये के options की अगर बात करें चलिए दोस्तों अगला प्रशन दोस्तों क्या आप जानते है ब्रमोस मिसाइल को सयुक्त रूप से किसके द्वारा विक्सित किया गया था PDF थोड़ी सी खराब है दोस्तों अगर हम बात करें इस प्रशन की तो ब्रमोस मिसाइल का विकास जो है भारत और रूस की सयुक्त परियोजना के अंतरगत किया गया है option number C भारत और रूस इस प्रशन के लेबल को सही विकार पुचाएगा चलिए दोस्तो अगला प्राश गया निम्रिकित में से कौन सा योग में सही सुमेलित है विचार करके बताए कई सारे विटामिन के नाम आपको दिये गया है और उनके source के बारे में बताया गया है विचार करके बताए कि कौन सा सुमेलित नहीं है जी दोस्तो गाजर से हमें प्रचुर मात्रा में विटामिन A की प्राप्टी होती है तार के तेल से दोस्तो विटामिन E प्राप्ट कर सकते हैं और कॉड लीवर ओयल दोस्तो इसमें विटामिन D पाहे जाता है और बात करें दोस्तो विटामिन B की, option number D की, तो इस प्रेशने के लिए बिल्कुल right option हो जागा, दोस्तो धान की भूसी से हमें विटामिन B नहीं प्राप्त होता है, धान की, बूसी के तेल से विटामिन E प्राप्त होता है, तो यहां से आपका option number D, right option हो जाएगा, क्योंकि यह सुमेलित नहीं है, चलिए दोस्तो अगला फ्रेशने, जी क्या आप जानते कीट भक्ची पौधे जिस म्रदा में उकते हैं, उसमें अल्पता में होता है, तो दोस्तो क्या जो है उसमें अल्पता में पाया जाता है? बिल्कुल ठीक, दोस्तो, कीट भक्ची पौधे मासाहरी पादब क्यालाते हैं, और ये पौधे ऐसी भूमी पर उकते हैं, जहां नाइट्रेट का अभाव होता है, अथवा ये पौधे जो है भूमी से नाइट्रोजन प्राप्त करने में आसमर्थ होते हैं ओप्शन नमबर A बिल्कुल राइट ओप्शन हो जागा कीट भक्ची पौधी नाइट्रोजन की अलपता वाली मिट्टी में उखते हैं ओप्शन नमबर A हो जागा राइट ओप्शन चलिए दोस्तो अगला प्राप्शन प्रेशन के लिए चलिए दोस्तो अगला प्राप्शन नमबर कितमे से किसने भारत में हो रही missionary गतविधियों को आत्म घाती और सांती के लिए खत्रा माना था जी दोस्तो Lord William Bating option number C बिलकुल right option रोजागा Lord William Bating ने भारत में चल रहे missionaryों को आत्म घाती और सांती के लिए खत्रा माना था option number C हो जागा इस प्रश्ण के लिए सही option चलिए दोस्तो अगला प्रास करें भारत में अंग्रेजों के शाषनकाल में सभी तीनो गोल मेज सम्मेलन किस इस्थान पर किस शहर में आयोजित किये गये थे जी बात करें दोस्तो साइमन कमिशन के रिपूर्ट पर विचार करने हैं तो ब्रेटिस सरकार दोरा लंदन में गोल मेज सम्मेलन का आयोजन किया गया option number B इस प्रशन के लिए सही विकल्प हो जागा गोल मेज के तीनो सम्मेलन का आयोजन लंदन में किया गया था option number B हो जागा बिल्कुल right option चलिए दोस्तो अगला प्रासन दिली दरबार का बायोजित हुआ था? जी दोस्तों कई बार आप पूछते हैं कि प्रशन कठिन पूछे जाएंगे या फिर आसान पूछे जाएंगे आप practice करते चले जाएंगे आपके लिए प्रश्न उतने ही आसान होते चले जाएंगे जैसे दोस्तों एक अच्छा batsman जो होता है वह सिर्फ faster या सिर्फ spinner पर practice नहीं करता है वो हर तरीके के मौलर पर practice करता है उसी प्रकार से आपको भी जादा से जादा प्रश्नों की तैयारी करनी चाहिए जिससे आप हर तरीके के प्रश्नों को हल करने के हल कर सके तो यहां से आपका अगरम बात करें दिल्ली दर्वार की तो option number C जिनों ने भी बता है 1911 में दिल्ली दर्वार आयोजित हुआ था चलिए दोस्तो अगला प्रश्न जी वन्यजीब अभ्यारन और राजी के नाम आपके समझी दिये गये है विचार करके बताएं कि कौन एक सुमेलित नहीं है जी दोस्तो बादीपूर वन्यजीब अभ्यारन राजी करनाटक सही है बात करनें दोस्तो पाखल की तो पाखल वन्यजीब अभ्यारन जो है वो तेलंगाना राज्य में इस्तेत है तो यह समेलित नहीं हो जाएगा इस प्रश्न के लिए आपका right option हो जाएगा अप्षन नम्बर B इसके लावा दोस्तों सिक्री देवी वने जीव, अभ्यारण हिमाचल परदेश राज्य के अंतरगत आता है और दचे ग्राम जो है वो जमू और कश्मीर राज्य के अंतरगत आता है अप्षन नम्बर B प्रश्न के लिए राइट अप्चन हो जाएगा बलकुष सही चलिए दोस्तो अगला प्राशना इन लिकित में से किस वर्ष में भारत में अंतर परिशद इस्थापित के गई थी जी अंतर राजिय परिशद कब इस्थापित के गई थी जी दोस्तो अनुचे 263 राजियों के मंद समन्वे के लिए अंतर राजिया परिशत के गठन की ब्यावस्था करता है और दोस्तो अंतर राजिया परिशत का गठन जो है सरकारिया आयोक के अनुसंसा पर वर्ष 1990 में किया गया था अप्शन नमबर 20 प्रेशन के लिए जोनर भी बता है राइट अप्शन हो जागा चलिए दोस्तो अगला प्राश करा भारतिये सम्विधान के लिवनिखित में से किस संसोधन ने पंचायतों को समवैधानिक दरजा प्रदान किया जी दोस्तों अगर हम बात करें तो भारत में 73 संसोधन अधिनिया 1992 के माध्यम से पंचायती राज संस्थाओं को समवैधानिक इस्तिती और सुरक्षा प्रदान की गई है अप्चन नमबर सी इस प्रदान के लिए राइट अप्चन हो जागा जिननों ने भी बता है तिया तरवा संसोधन बिलकोल सही विकल्प है अगला प्रदान जी निम्रिकित में से कौन सा राजी का नीती निर्देशक सिधान्त भारतिय संविधान में बाद में जोड़ा ग दोस्तो 49 का में प्रदान किया गया है और परिक्षा की द्रष्टी से यह प्रश्ण हमेशा ही important रहते हैं महतपूर रहते हैं और बात करें इस प्रश्ण की तो राष्टिय विकास परिशत का गठन जो है दोस्तो 6 अगस्त 1952 में किया था ओप्शन नमबर डी इस प्रश्ण हो जागा जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सई विकल्प है अगला प्रश्ण है जी भारत में 50 पैसे का सिक्का किस सीमा तक भुगतान हेतु विधिक रूप से मानने है जी 10 रुपय तक option number C बिल्कुल सई विकल्प हो जागा चले दोस्तों अगला प्रश्ण है जेबलन बि बिहार श्रावस्ती में इस थे तो option number A expression के लिए जिन्होंने भी बताया बिल्कुल राइट option हो जागा दोस्तों गरम बात करें तो बहुत गरंतों के अनुसार इसी बिहार में बगवान बुद्ध द्वारा धर्म सभा मंडप में सत्य और अहिंसा समेप अन्य समस्त उपद प्रेशन के लिए जलालु दिन खिल जी जिन्होंने भी पताया बिल्कुल सही भी प्रेशन देखते हैं जी क्या आप जानते हैं दोस्तों तक्नीकी सिक्षा है तू पहला राष्टिये विध्याले कहां खोला गया जी टेकनिकल एजुकेशन के लिए पहला नेशनल इंस्ट अगला प्राशन निम्रिकित में से एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है भारत की तो गंगा है एशिया की सबसे लंबी नदी दिये गया विकल्पों में से कौन सी है जी दोस्तों एशिया की सबसे लंबी नदी का नाम है यांग्टिसी और यह नदी जो है दोस्तों इस लंबाई जवे वो 6000 से ज़ादा लंबी है 6000 किलोमेटर से ज़ादा लंबाई है यांग्टिसी नदी की और यह नदी जवे दोस्तो चीन के सिकॉंग पहाडियों से निकल कर पूर्वी चीन सागर में गिरती है और भारत की सबसे लंबी नदी के बारे में जी बिल्कुर ठीक दीएगा ऑप्शन की बात करें दोस्तो जेलम नदी जो है उत्तर भारत में बहने वाली एक नदी है ऑप्शन नमबर डीस प्रेशन के लिए जिन लोगों ने भी पता है बिल्कुर सही विकल को जाएगा जेलम चलिए दोस्तो अगला प्रेश्टर निम्निवे से कौन रभी की फसल नहीं है जी दोस्तो रभी की अगर हम बात करें तो रभी की फसलों के अंतरगत गेहूं है जो है चना है मटर सरसो ये सब आते हैं बात करें option number C मक्का जो है वो रभी की फसल नहीं है option number C इस प्रेशन के लिए जिन्हों ने भी बता है बलकुल सही विकल को जागा चलिए दोस्तों अगला प्राश्टा भारत की जनसंख्या घनत्व वर्ष 2001 के तुल्ला में 2011 में बढ़कर कितना हो गया जी प्रतिवर्ग किलोमेटर में निवास करने वाले वेक्थियों की संख्या को हम जनसंख्या घनत्व कहते हैं 2001 की बात करें दोस्तों तो 2001 में भारत का जनसंख्या घनत्व था 325 325 व्यक्ति प्रतिवर्ग किलो मिटर में थे और अगर हम बात करें 2012 की तो 2012 में दोस्तो 382 व्यक्ति प्रतिवर्ग किलो मिटर में हो गए तो दिये गया options की अगर हम बात करें दोस्तो option नमबर A 325 और 382 इस question के लिए जिनों ने भी बताया है right option हो जागा चले दोस्तो अगला प्रस्ट दोस्तो frisbee क्या है यदि आपने सुना हो frisbee के बाले में तो विचाख करके बताये दिये गया options में से right option क्या है जी दोस्तो frisbee जो है एक प्रकार का sport है खेल है option नमबर B प्रस्ट ने बिलकुल right option हो जागा इस खेल में दोस्तो एक flying disc के साथ खेला जाता है और यह है पूरी तरिके से खेलारियों के fair play की तरज़ पर खेला जाता है क्योंकि दोस्तो इस खेल में कोई referee या फिर empire नहीं होता है option नमबर B इस प्रस्ट के लिए हो जागा मौलिक अधिकारों की लिस्ट से हटा दिया गया जी दोस्तो चवालिस्वा समिधान संसोधन जो की हुआ था 1978 में तो दोस्तो इसमें जो है समपत्ती के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में समाप्ति कर दिया गया था option नमबर A इस प्रस्ट के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जागा जिनों रग भी पता है बिल्कुल सही है अगला प्राशन निम्न में से कौन अनुचुम्बकिया है कौन जो है अनुचुम्बकिया है जी अनुचुम्बकिया है का मैंगनीज क्लोराइड ऑप्शन नमब सी सही विकल पे है चलिए दोस्तो अगला प्राश्ण सल्फर डायक्साइड प्रदूशर के लिए मुख्य संके तक पौधा है तो अगला प्राश्ण देख रहे हैं दोस्तो भूमी का जल तनाव की माप की जाती है तो दोस्तो भूमी के जो जल तनाव है उसकी माप किसके द्वारा की जाती है जी, टेंशन मतलब टेंशियो मीटर द्वारा भूमी में जलतनाओ की माप की जाती है option number 30, प्रशन के लिए बिल्कुल right option ने जगा याद रखिए कि दोस्तो भूमी के जलतनाओ की माप जो है वो टेंशियो मीटर द्वारा की जाती है option number C, सही विकल्प है, अगला प्रशन अलबरूनी किस के साथ आया था दोस्तो जी, अलबरूनी गजनी जो है महमूद गजनवी के साथ आया था option number 20, प्रशन के लिए बिल्कुल सही विकल्प हो जागा गजनी के महमूत के साथ आया था अलबरूनी अगला प्राशन जी क्या आप जानते है दोस्तो धौली कहां इससे थे जी अब जिसे उत्तर पता है उसके लिए यह प्राशन आसान और जिसे उत्तर नहीं पता है तो यह बहुत कठिन प्राशन है जी धौली हिल्स जो है दोस्तो उडिशा में भुवनेश्वर से 8 किलोमेटर दूर दया नदी किनाड़े इस्तित है जी अप्रेल 1526 को पानीपत के मैदान में इबराहिम लोदी एवं बावर के मद्द दोस्तो युद्ध हुआ था जिसमें इबराहिम लोदी की पराजय हुई थी और इस प्रकार युद्ध में मिरत्यु को प्राप्त करने वाला में दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान था आप्शन नमबर C इबराहिम लोदी राइट आप्शन हो जाएगा चलिए दोस्तो अगला प्राशना किस राज्य के लोगों से संब्धित था जी 1831 में दोस्तो हुआ था चोटा नागपुर के कोलो ने यह उस समय किया जब उनकी भूमी उनके मुखिया लोगों से लेकर मुस्लिम तथा सिख क्रशिकों को दे ली गई थी जिनों ने भी पता है उप्शन नमबर ए छोटा नागपुर के तो बिलकुल सही उप्शन हो जागा अगला प्रशन विर्शा मुंडा का कारेचेत्र कौन सा था बोस्ट इंप्रशन दोस्तो कई बार यह प्रशन पूछा जा चुका है जी एक आदिवासी नेता थे विर्शा मुंडा जो मुंडा जाती से संबंदित थे और वर्तमान भारत में दोस्तो राची और सिंग भूमी के आदिवासी बिर्शा मुंडा को भगवान मानकर याद करते हैं ऑप्शन नमबर डी इस प्रशन के लिए बिलकुल राइट ऑप्शन हो जागा राची जिन्दर ने भी पता है बिलकुल सही विकल्प है चलिए दोस्तो अगला प्रशन जी नाथुला धर्रा भारत के किस राज्य में इस्तेत है यह भी प्रशन बहुत ही इंपोर्टेंट है नातुला दर्रा दोस्तों सिक्किम राजे के अंदर इस्थे तो option no.6 प्रशन के लिए बिल्कुल right option हो जागा चलिए दोस्तों इसके लावा दोस्तों कुछ और प्रमुक दर्रे है जिनसे संबंदित प्रशन पूछा जाता है जैसे दोस्तों जोजला और पीर पंजाल जो दर्रे है वे जम्मू कश्मीर में इस्ते थे दोस्तों नीती और माना नामक जो दर्रे है वे उत्राखंड राज में इस्ते थे और हिमाचल प्रदेश में भी दोस्तों सिपकीला और रोहतांक दर्रे जो है कई बाए प्रश्न में पूछा जाता है सिपकीला और रोतांग तो यह हिमाचल प्रदेश की सीमाओं के अंतर गताती हैं चलिए दोस्तो अगला प्रश्न लिम्निकित में से कौन सा इस्थान परमारू शक्ती स्टेशन के लिए प्रसिद है कौन सा इस्थान परमारू शक्ती स्टेशन के लिए प्रसिद है जी बलकु ठीक कुडन कुलम तमिल लाडू का कुडन कुलम आप्शन नमबर डी इस प्रश्न के लिए बलकुल सही विकलत है अगला प्रश्न जी हीरे के लिए प्रसिद किम्बरले खान कहां इस्थेत है जी दोस्तों याद रिखे का किम्बरले जो है दक्षड अफरीका के उतरी की प्रांथ की राजधानी है और यह जो है दक्षड अफरीका की विस्व प्रसिद हीरे की खान है option number C इस प्रश्ट के लिए जिन लोगों ने भी बताया बिल्कुल सही भी कलप हो जागा very good जिन ने भी बताया option number C दक्षिड अफ्री का right option है अगला प्रश्ट भारत में राज्य सभा किसका प्रतिनिध्यत्व करती है जी राज्य सभा जो है वो किसका प्रतिनिध्यत्व करती है बिल्कुटी दूस्तों समिधान के अनुछेद अर्सी के अंतरगत राज्य सभा राज्यों और संग राज्य छेत्रों के प्रतिनिध्यों से मिलकर बनेगी अताहा इस परश्ट है कि राज्य सभा राज्यों और संग राज्य छेत्रों का प्रतिने ध्यत्व करती है option number D इस परश्ट के लिए जिन लोगों ने भी बताया बिल्कुल right option हो जागा चलिए दोस्तो अगला प्रश्ट निम्ने में से कौन सम्विधान सभा के अध्यक्ष थे दोस्तो इस परश्ट में किसी को भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंदर प्रशाद को सम्विधान सभा का इस्थाई अध्यक्ष नियोक्ति किया गया था भारत में जन्मत के निर्मार में मुख्य तत्व क्या होता है इस प्रश्ट के लिए बिलकुल सही विकलप हो जागा चलिये दोस्तो अगला प्राश्ट नियंत्रक और महालेका परिक्षक द्वारा के गई टिपड़ियों पर कारवाही करने की प्रथम जिम्मेदारी किसकी बनती है जी दोस्तो भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक द्वारा जो टिपड़िया की जाती है उस पर कारवाही करने की जो सबसे पहली responsibility बनती है देगया options में से किसकी है जी याद रिखेगा दोस्तों सम्विधान के अनुच्छेद 148 में नियंतरक एवं महालेखा परिक्षक के स्वतंत्रपद की ब्यवस्था की गई है और दोस्तों यह जो है केंद्र राज्य या किसी अन्य प्रादी करण या संस्था के महालेखा परिक्षक से जुड़े लेखा मामलोग को ब्यवस्थित करता है और उसका निरिक्षाल करता है उप्षन नमबर सी इस प्राशन के लिए बिलकुल राइट उप्षन हो जागा संसथ की responsibility बनती है टिप पड़ियों पर कारिवाई करने की option number C राइट उप्षन है अगला प्राशन है सोनार अधिकाचता प्रियोग में लाया जाता है तो दोस्तों सोनार जो है वो किसके दोरा प्रियोग किया जाता है जी एक यंत्र एक युक्ती होती है सोनार और जिसे जो है दोस्तों समुद्र की गहराई ग्याद करने के लिए जल के नीचे के वस्तुओं जैसे मचली के श्रूत या फिर नस्ट हुए जहाजों और दुश्मनों की पंडुबी का पता लगाने के लिए नौ संचाल को या नौ सेना दोरा उप्योग किया जाता है जिन्हों ने भी बताया ओप्शन नमबर डी बिलकुल सही विकल पुझागा इस प्रशन के लिए जी बलको ठीक है विटामिन सिगा राष्कानिक नाम होता है अश्कौर्बिक एसेड ओक्षन नमबर डी ब्लकुल सही विकल पुझागा है अस्कौर्बिक अमल करके हम जानते हैं विटामिन सी को जी हमारे कमरे में जो सूरी का प्रकाश पाते हैं वैं किसके द्वारा पाते हैं जी दोस्तों जब प्रकाश किसी ऐसे बाध्यम से गुजरता है जिसमें धूल तथा अन्य पदार्थों के अथ्यंत सुक्ष्मकर मुझूद होते हैं तो इनके द्वारा प्रकास सभी दिशाओं में प्रसारित हो जाता है। इसे दोस्तो प्रकास का प्रकेडन कहते हैं और इसे के घटना के द्वारा प्रकास जो है हमारे कमरे तक पहुच पाता है। आप्शन नमबर A इस प्रेश्ण के लिए बिलकुल सही विकल्प हो जागा, प्रकाश हमारे कमरे में प्रकीनन द्वारा आता है, आप्शन नमबर A बिलकुल सही विकल्प हो जागा, जी बिजली का सबसे उत्तम चालक निमलिखित मेंसे कौन है? जी अगर में बात करें दोस्तों तो दिये गए विकल्पों में से समुद्र का जल जो है बिजली का सबसे उत्तम चलक होगा क्योंकि दोस्तों समुद्र का जल जो है लवर यह होता हो और ये लवर जो है जल को आयनिकरत कर देते हैं जिससे उसमें electron प्रवाहित हो सकते हैं option number B इस प्रश्ण के लेबल को right option हो जागा very good general भी पता है option number B सही विकल्प है जी दोस्तों अगला प्रश्ण important प्रश्ण pitch blend जो है वो किसके मुख्य श्रोथ होते है जी दोस्तों कि हम बात करें तो uranium जो है एक रेडियो धर्मी बाद दुरलब दत्वे हैं जो प्रकरती में मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता है इसका परमाडू क्रमाग कितना हो दोस्ता 92 92 होता है इसका परमाडू क्रमाग और इसका मुख्य श्रोथ जो है और दिवस ऑप्शन नमबर डी इस प्रेशन के लिए जोनों ने भी बताया बिलकूल राइट ऑप्शन हो जागा दोस्तों साथ अप्रेल को हम किसके रूप में मनाते है वेश्व स्वास्थ दिवस के हिसाब से और वेश्व परिवार दिवस दोस्तों मनाये जाता है इस प्रेशन के लिए जोनों ने भी पताया था अगला प्रेशन चीत्र कूट जल प्रबाद भारत की निम्रिकीत राज्यों में से किसमे अवस्तित है चित्र कूट जल प्रपाद आप्शन नमबर C 36 गर्ड बिलकुल सही विकल्प हो जाएगा अगला प्राशन निम्रिकित में से कौन दूरी की एकाई नहीं है जी दोस्तो आप्शन नमबर D जिन्हों ने भी पता है बिलकुल राइट आप्शन हो जाएगा वर्ग मील जो है दोस्तो चित्र रफल की एकाई होती चित्र रफल की एकाई होती वर्ग मील तो आप्शन नमबर D जिन्होंने भी पता है बिलकुल सही विकल्प हो जाएगा चलिए दोस्तो अगला प्राशना भारत छोड़ो अंदूलन कब और कहाँ प्रारंब किया गया था जी दोस्तो 7 अगस्त 1942 को बंबई के गौलिया टेंक मैदान में अखिल भरतिये कॉंग्रेस कमिटी की वाशिक बैटेक होई थी और जिसकी अध्यक्षिता है दोस्तो मौलाना अबुल कलाम आजाद ने की थी और भारत छोड़ा अंदूलन को दोस्तो अगस्त करांती के नाम से भी जाना जाता है अगर हम बात करें इस प्राश्ण की तो आप्सर नमबर A आठ अगस्त 1942 बंबई में बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जागा इस प्राश्ण के लिए चलिए दोस्तो अगला प्राश्ण देखते है पितांबरी किसकी एक प्रजाती है तो दोस्तो फसलों से संबंदित भी प्राश्ण पूछे जाते है अक्सर करांतियों से संबंदित बात करें इस प्राश्ण की तो पितांबरी जो है पेली सरसो की एक प्रजाती है बैसिल संगुत अग्ला प्रश्ण करूं और कराश्ट रचे तुकल Singing Hills काूकर ये अग्ला प्रशन máru निम्रिकित में से कौन साथ सुक्ष्म पोशक तत्व नहीं है विचार करके बताएं कौन एक सुक्ष्म पोशक तत्व नहीं है जी दोस्तो वे पोशक तत्व जिनकी आवशक्ता पौधों को सूक्ष्म मातरा में होती है उन्हें हम सूक्ष्म पोशक तत्व कहते हैं जैसे आइरन है, मैगनीज है, तामा, जिंक, क्लोरीन या फिर बोरा नादी और दोस्तो अगर मारकरें जबकि केल्शियम, मैगनीशियम जी है, दित्यक पोशक तत्व के अंतरगत आते हैं, आप्शन नमबर डी इस प्रश्न के लिए जिन लोगों ने भी बताया, वेरे गुड बिलकुल सही विकल्प हो जागा, चलिए दोस्तो अगला प्राश्ना, लोग सभा में आविश्वास, प्रस्ताव, प्रस्तुत करने जी दोस्तों, बिलको ठीक है, समिधान के अनुच्छेत 75 के अंतरगत, मंतिरी प्रशत लोग सभा के प्रती सामोही करूप से उतरदाई होगा, और इसका भी प्राय है कि दोस्तों, मंतिर प्रशत तभी तक है, जब तक कि उसे सदन में बहुमत प्राथ है, दूसरे शब्द प्राइशन के लिए मिलकोर, सही मिकल पोचागा, जिन्हों ने भी पता है, ऑप्शन नमबर A, राइट ऑप्शन है, अगला प्राशन देखते हैं, निब्लिकित में से कौन सी नहर उत्तरप्रदेश में अवस्तित नहीं है, विचार करके बता हैं दोस्तों, ये के ऑप्श ना होकर राजिस्थान में इस्थेत हैं, तो दोस्तों, आप्शन नमबर A, इस प्राशन के लिए जिन्हों री पी पताया, बिलकुल सही मिकल पोचागा, हनुमानगर, आप्शन नमबर A, बिलकुल, राइट ऑप्शन है, इसके लावा दोस्तों, धसान नहर, माता टीला न पेक्ष जोड़े गया थे, आप्शन नमबर A, उन्निस्थो चैतर, ब्यालिस्वा, सम्विधान संसोधन, दो शाब्द समाजवादी और पंत्रिट पेक्ष को जोड़ा गया था, चले दोस्तों, अगला प्राशन है, मंत्री परशत किसके प्रती सामविक रूप से रिस्प अप्शन नमबर B, इस प्राशन के लिए जिन लोगों ने भी बताया बलकुल सही विकल्प है, दोस्तों, आज का आखिरी प्राशन है, भारत में किस वर्ष में राष्टिय आंदोलन में जन संगठित आंदोलन का रूप ले लिया था, जिरूस्तों, 1885 में भारतिय राष् ये आंदोलन ने संगठित रूप से जन आदोलन का रूप धारान कर लिया था, ओप्शन नमबर B, इस प्राशन के लिए जिन ने भी बताया बलकुल सही विकल्प है, 1885, तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, यदि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सपोर्ट करते रिए, बहुत ज़्यादा जानकारी और तैयारी के लिए दोस्तों, बने रहे हैं अपने चैनल BSAAT की क्लासिस के साथ, वीडियो को आनते तक देखने के लिए, थैंक यू